हेलो दोस्तों, आज हम घिया के साथ चने की दाल को डाल के इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनाएँगे और इस सब्ज़ी के साथ साथ हम आपको ये भी बताएँगे कि घिया खाने से कितने फ़ायदे होते हैं। आपको अगर फ़ायदे जानने हैं घिया के तो मेरी वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर पसंद आ जाए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों, अगर हफ़्ते में हम तीन से चार बार घिया का सेवन करते हैं, या तो घिया का, घिया की आप सब्ज़ी बना के खाएँ या फिर घिया का आप जूस बना के पिए, इससे बहुत जल्दी वज़न कम हो जाता है। जिन लोगों का वज़न बढ़ा हुआ है, आप वो हफ़्ते में तीन से चार बार घिया का सेवन ज़रूर करें, उससे क्या होगा कि उनका वज़न कम हो जाएगा। और एक क्या बात है कि जैसे हम घिया को का जूस बनाते हैं तो उसे पहले आप कट करके चेक करें कि कहीं वो कड़वी तो नहीं है। जैसे खी, खीरा कड़वा हो जाता है कभी कभार तो ऐसे घिया भी कभी कभार कड़वी मिल जाती है, तो उसका सेवन आप बिल्कुल भी ना करें, उसका जूस बिल्कुल ना करें, पिए। तो ये देखिए मैंने घिया के साथ चने की दाल और एक कटोरी प्याज को डाल के एक सीटी लगने तक गैस पे रख दिया है। हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे गैस पर। ये पानी हमने साफ इस्तेमाल किया क्योंकि हम इसको बाद में इसको आ, मतलब फेंकेंगे नहीं, इसी में यूज करेंगे, क्योंकि घिया के जो फ़ायदे होते हैं वो तो इसी के अंदर रहते हैं। तो हम घिया को उबालते टाइम जो भी इसमें पानी है हम उसको ज़रूर यूज करेंगे, इसको फेंकेंगे नहीं। तो वो हमारी सीटी लग गई है। इधर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन को भी तैयार कर लिया। कढ़ाई में हमने जीरा डाल दिया है, प्याज डाल दी है, इसमें एक तेज पत्ता और इसमें एक लाल मिर्च, ये सभी डाल के हम इसको भून लेंगे। और जिन लोगों को दोस्तों स्किन की प्रॉब्लम रहती है, बालों की प्रॉब्लम रहती है कि बाल झड़ जाते हैं या फिर स्किन एकदम मुरझा जाती है, कोई शाइनिंग नहीं रहती, तो आप अगर घिया का सेवन करते हो तो ये भी समस्या आपकी दूर हो जाएगी। आप घिया के खूब फ़ायदे हैं, आप एक एक करके इस वीडियो को ज़रूर देखें और इसके फ़ायदे भी आप ज़रूर जान लें। और घिया खाने से क्या होता है दोस्तों, अगर आप तनाव में हैं, टेंशन में रहते हो तो वो भी आपकी समस्या ज़रूर ख़त्म हो जाती है। और इससे पेट की समस्या भी ख़त्म हो जाती है। जो पेट में कब्ज़ हो जाती है तो समस्या काफ़ी रहती है, वो समस्या भी दूर हो जाती है। क्योंकि कभी कभार आप जब भी डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर यही कहता है आपको कि आप हरी सब्जी का सेवन करें। कोई भी बीमारी हो, डॉक्टर आपको ये ज़रूर कहेगा कि आप हरी सब्जी का सेवन करें, घिया खाए, तोरी खाए। तो हर एक बीमारी में ये फ़ायदेमंद इतनी रहती है कि ये ज़रूर खानी चाहिए। तो हमने ये देखिए तड़का तैयार कर लिया है। इसमें हरी ये लाल मिर्च, नमक, हल्दी पाउडर और ये धनिया पाउडर सभी डाल के इसको हम अच्छे से पका लेंगे।
दोस्तों, घिया का सेवन ज़रूर करना चाहिए। हफ़्ते में तीन चार बार आप ज़रूर करें। कैसे भी करें, या तो इसकी सब्ज़ी बना के खाए अलग अलग तरीके से खाए, कभी दाल डाल के, कभी सब्ज़ी, कभी कभी भी प्याज डाल के, कैसे भी खाए, कभी जूस बना के पिए। तो इसको हफ़्ते में तीन से चार बार ज़रूर बना, सेवन करें इसका घिया का। ये देखिए कितने अच्छे से तड़का हमारा तैयार हो चुका है। हम हफ़्ते में तीन चार बार ज़रूर घिया का सेवन करते हैं। हम यही बता रहे हैं आपको कि जैसे हम आज हमने चने की दाल के साथ बनाई है, कई बार हम रायता बनाते हैं तो कई बार प्याज के साथ बनाते हैं, ऐसे ही बना देते हैं हम। जो हरी वाली प्याज होती है उसके साथ भी हम घिया को बना देते हैं, लेकिन हम सेवन ज़रूर करते हैं घिया का। करना भी चाहिए, सभी को करना चाहिए। इससे क्या होता है कि ब्लड प्रेशर हमारा जो हाई रहता है वो भी कम होता है। आपको ये देखिए, इस टाइम इसमें पानी ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन नहीं, ये मैंने घिया में से भी निकलता है पानी और जो मैंने पानी डाला है वो भी इसी के साथ अच्छे से ये मिल जाएगा। और मैं गैस को तेज़ करके इसको अच्छे से पका लूँगी तो ये पानी कम हो जाएगा। लेकिन मैंने जो भी इसमें घिया की जितनी भी पावर थी मैंने इसको ख़त्म नहीं किया है, मैंने फेंका नहीं है पानी को, इसी में यूज़ किया है, क्योंकि ये ही तो इसमें पूरे घिया की जान होती है कि इससे खाने से जो इसका जूस निकलता है, घिया के में जो पानी निकलता है उसको फेंकना नहीं चाहिए। तो ये देखिए हमारी जो घिया की सब्ज़ी थी एकदम अच्छे से पक चुकी है। और ये देखिए आपको उस टाइम पानी ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन अब मैंने ये देखिए इसको अच्छे से पका लिया है। और घिया में इतना पानी तो ज़रूर होना चाहिए कि अच्छे से इसको खा सके। ये देखिए आप इसको ऐसे चम्मच के साथ भी आप इसको एक कटोरी भर के खा सकते हो। इतनी टेस्टी है सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हुई है, क्योंकि हमारे परिवार में सभी खूब पसंद करते हैं। तो अलग अलग तरीके से बनाती हूँ मैं, लेकिन इसका सेवन ज़रूर करती हूँ। ये देख सकते हो आप कितनी अच्छी हमारी टेस्टी सब्जी बन के तैयार हुई है। इसको मैं आपके डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, तो सोचो इसके फ़ायदे कितने हो सकते हैं अगर आप घिया का सेवन करते हो तो। ये देखिए, और घिया का सेवन करने से मतलब कभी कभार ऐसा होता है कि हमको धुंधलापन दिखता है, आँखों की वाली जो समस्या होती है वो भी इससे दूर हो जाती है घिया खाने से। आप घिया का सेवन ज़रूर करें, या फिर अगर आप घिया को सिर्फ घिया मान के अगर बनाते हो तो उसको अलग अलग तरीके से बनाओ, चने की दाल डाल के बनाओ, प्याज डाल के बनाओ, या लंबी वाली जो हरी प्याज होती है उसको डाल के बनाओ, कैसे भी बनाओ, लेकिन आप हफ्ते में तीन चार बार घिया का सेवन ज़रूर करें।